चलिए देखिए, इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं स्टॉक मार्केट की कुछ एक बड़ी शानदार कंपनियों के बारे में। सबसे पहले तो आप सभी को दशहरा की हार्दिक शुभकामनाएँ और उम्मीद करेंगे कि जो अगला दशहरा हमें देखने को मिलेगा उस दशहरे तक काफ़ी सारी कंपनियों के अंदर हम लोगों के मल्टीफोल्ड रिटर्न बने। क्योंकि देखिए, आपने ये चीज़ नोटिस ज़रूर की होगी, बहुत सारी ऐसी कंपनियाँ हम लोगों ने कवर की हैं पिछले लगभग एक साल के अंदर, दो साल के अंदर, जिन कंपनियों का मार्केट साइज़ बहुत ही कम था और वो कंपनियाँ अपने बिजनेस के लिहाज से इतनी इंपॉर्टेंट थी कि आगे आने वाले समय के अंदर उन कंपनियों का बिजनेस बढ़ना तय था। जैसे कि हम लोग टारगेट करके चल रहे थे पावर स्टॉक्स के ऊपर कि पावर सेक्टर के अंदर बूम आएगा, तो यहाँ पर तेज़ी आपको देखने को मिली। हम लोग फोकस करके चल रहे थे ईवी कंपनियों के ऊपर कि यहाँ पर बूम आएगा, तेज़ी देखने को मिली। हम लोग फोकस करके चल रहे थे ऐसे बहुत सारे सेक्टर्स के ऊपर कि जहाँ पर अगर आप बिना डरे उन कंपनियों के अंदर एक निश्चित समय अंतराल के लिए एसआईपी फिक्स कर लेते हैं तो आपको उन कंपनियों के अंदर मुनाफा देखने को मिलता ही। तो अब से ठीक अगर आप एक साल का नज़रिया बनाकर कुछ एक कंपनियों के अंदर अगर आप एसआईपी प्लान करना चाहते हैं तो यहाँ पर बहुत सारी ऐसी कंपनियाँ होंगी। और देखिए कमाल की बात क्या है कि बीच-बीच में हम लोग कुछ एक कंपनियाँ एड ऑन भी करते रहेंगे, क्योंकि होता क्या है कि देखिए बहुत सारी कंपनी, कुछ ऐसी कंपनी भी हैं जो आज की डेट में दौड़ रही हैं, लेकिन बीच में अगर उनके फंडामेंटल के अंदर कुछ वीकनेस देखने को मिल जाए, एफ I S की तरफ से सेलिंग हो जाए, यहाँ पर कोई बड़ा प्लेयर अगर उस कंपनी के अंदर बिकवाली करना शुरू कर दे, तो बहुत सारी कंपनी ऐसी भी देखी जाती हैं जो कंपनियाँ काफ़ी समय तक कंसोलिडेशंस के फेज़ में भी चली जाती हैं। तो ये चीज़ें आपको ज़रूर देखने को मिल सकती हैं। और स्टॉक मार्केट क्या है? स्टॉक मार्केट है दोस्तों अप्स एंड डाउन का दूसरा रूल, यानी कि आज जो गिरावट हो रही है कल की डेट में काफ़ी सारी कंपनियों के अंदर तेज़ी जरूर देखने को मिलेगी। तो जो पहली कंपनी हम लोगों ने ली है, ये कंपनी आज से पैसा नहीं बना रही है, बहुत समय हो चुका है इस कंपनी के अंदर। कोई समय ऐसा नहीं जाता होगा कि इस कंपनी के अंदर आपने शेयर खरीदा और पैसा नहीं बना हो। उसके पीछे एक बड़ा रीज़न है। रीज़न क्या है कि एक तो ये कंपनी मैन्युफैक्चरिंग और डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर लगी हुई है, स्पेशलाइज्ड यहाँ पर हम लोग को जो कंज्यूमर प्रोडक्ट होते हैं उनके अंदर, और साथ ही में ये कंपनी ग्लोबल मिनरल बेनिफिकेशन के अंदर है। देखिए ये जो मिनरल बेनिफिकेशन है ये है क्या, बेसिकली इस कॉन्सेप्ट को समझिएगा। आपने एक चीज़ समझी कि जो कंज्यूमर प्रोडक्ट होते हैं, कंज्यूमर प्रोडक्ट मीन्स जो खाने पीने वाले प्रोडक्ट होते हैं, ठीक है, और साथ ही में जो मिनरल बेनिफिकेशन है, यहाँ पर मिनरल बेनिफिकेशन का मतलब यही है कि बहुत सारे जो मिनरल्स होते हैं वो स्पेशलाइज्ड किए जाते हैं, ठीक है, और इनका जो प्रयोग है काफ़ी सारे जो कंज्यूमर प्रोडक्ट हैं उनके अंदर किया जाता है। तो उसके मैन्युफैक्चरिंग के अंदर ये कंपनी लगी हुई है और आप सभी को पता है कि अगर फूड इंडस्ट्री की बात करते हैं तो कोई सा भी स्टॉक उठाकर देख लीजिएगा, उसके अंदर हमें बैकएंड में मजबूती देखने को मिली ही है। अभी मैं आपको इस कंपनी के नतीजे भी दिखाऊंगा, रिजल्ट्स दिखाऊंगा कि किस तरीके से इस कंपनी के अंदर लगातार तेजी देखने को मिल रही है। ठीक है, इसके अलावा ये कंपनी सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है पॉलीमर बेस्ड मिल लाइनर्स की। ठीक है, आज की कंपनी नहीं है दोस्तों, बहुत पुरानी कंपनी है, लगातार ये कंपनी अच्छा खासा पैसा कमा रही है और आगे आने वाले समय के अंदर इस कंपनी के शेयर में आपको और मजबूती देखने को मिल सकती है। भाई अगर आप अंदाज़ा नहीं हो रहा है तो शेयर प्राइस की चाल को देखने मात्र से ही आपको यहाँ पर अंदाज़ा लग जाएगा। छः महीने की बात करें, 38% के रिटर्न इस कंपनी के अंदर बने। एक साल के अंदर पैसा टू एक्स किया। पाँच साल की अगर बात करते हैं तो पैसा तीन गुना किया। और अगर आप ओवरऑल चार्ट पैटर्न भी देखेंगे तो लगातार इस कंपनी के अंदर आपको ऊपर की तरफ ही लेवल देखने को मिल रहे हैं। देखिए यहाँ पर चीज़ें समझिएगा, इस कंपनी को जो कमाई होती है वो कहाँ से कितनी हो रही है। जो भी ये कंपनी प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग कर रही है और ये जो प्रोडक्ट बेचे जाते हैं, यहाँ पर ये कंपनी लगभग 96% अर्न करती है। मतलब सौ रुपये कमा रही है तो जो भी प्रोडक्ट बना रही है उनकी मैन्युफैक्चरिंग के बाद में सेलिंग कर रही है, वहाँ से सौ में से छियानवे रुपये कंपनी यहीं से कमा रही है। और सेल ऑफ सर्विसेज की बात करें तो यहाँ से कंपनी लगभग चार प्रतिशत के आसपास अर्न करती हुई दिखाई देती है। दस मैन्युफैक्चरिंग प्लांट हैं इस कंपनी के, ठीक है, सात लोकेशन आपको इंडिया के अंदर देखने को मिलती हैं। और इसके अलावा दोस्तों ये कंपनी ऐसा नहीं है कि इंडिया के अंदर ही काम करती है, बाहर भी ये कंपनी अपनी अच्छी खासी सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है। उसमें प्रमुख रूप से चिली, चिली, ठीक है, दूसरे नंबर पे साउथ अफ्रीका, ठीक है, तीसरे नंबर पे ऑस्ट्रेलिया, जहां पर आपको इस कंपनी के प्लांट भी देखने को मिल जाएंगे और जहां पर ये कंपनी अपनी अच्छी खासी सर्विसेज प्रोवाइड करा रही है। तो एक तरीके से एक बड़ा नेटवर्क है। और उसके अलावा अगर आप वैल्यूएशंस देखें और मार्केट साइज देखें तो बारह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, साठ के पी पर एक कंपनी मिल रही है, डिविडेंड बराबर ये कंपनी हम लोगों को प्रोवाइड करा रही है। अब गलती कहाँ हो रही है? गलती हो रही है दोस्तों हम लोगों के काम करने के तरीके के अंदर। अगर तरीका स-, नहीं समझ पा रहे हैं, सुधार पा रहे हैं, तो फिर बाजार के अंदर कभी भी पैसा नहीं बनेगा। तरीका क्या है आज के डेट में काफ़ी सारे रिटेल निवेशकों का कि खरीदेंगे तो एक साथ बहुत ज़्यादा माल लगाएंगे और नहीं तो थोड़ा-थोड़ा करके एसआईपी किसी कंपनी के अंदर करना चाहते ही नहीं है, इसलिए हम लोगों का पैसा बाजार के अंदर नहीं बनता है। देखिए कल भी मैंने ये बातें आपके साथ में शेयर की थी कि सप्ताह के अंदर दो दिन बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे लिए। कौन-कौन से? सैटरडे और संडे। अब आप सोच रहे होंगे कि मार्केट तो इन दिनों बंद रहता है, तो ये दिन इतने इंपॉर्टेंट क्यों हुए? क्योंकि इन दो दिनों के अंदर दोस्तों हम लोगों को सोचने का समय मिलता है, हम लोगों को पढ़ने के लिए बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। इसलिए आपसे बार-बार ये बातें बताई जाती हैं कि शेयर बाज़ार के अंदर जो आपका एक इंटरेस्ट है ना कि डेली की डेली आपको कोई ना कोई शेयर खरीदना है, बेचना है, उन चीज़ों से थोड़ा सा आपको हटने की आवश्यकता है, कंपनी को पढ़ने की आवश्यकता है। अगर आपने कंपनी पढ़ी और उस कंपनी के अंदर आपने एसआईपी प्लान की तो वहाँ पर हो सकता है कि अगले छः महीने के अंदर आपका बड़ा बड़ा पैसा बनता हुआ दिखाई दे।
तो 12,000 करोड़ के मार्केट कैप पर 60 की वैल्यूएशंस वाली कंपनी 19% का आरओसी दिखा रही है, 17% की आरओई दिखा रही है, 308 करोड़ का केवल डेट है और सेल्स ग्रोथ 5 साल की तुलना में बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। और अभी कमाल की बात क्या है कि फेस वैल्यू 10 है, आगे आने वाले समय के अंदर स्टॉक स्प्लिट भी इस कंपनी के अंदर देखने को मिल सकता है। अब चीज़ों को समझिएगा, जिन चीज़ों के बारे में मैं आपसे बात कर रहा था कि किस तरीके से इस कंपनी के अंदर बैकएंड में मजबूती देखने को मिल रही है। देखिए 2016 के अंदर 534 करोड़ की सेल्स से कंपनी रिपोर्ट किया करती थी और धीरे धीरे करके लगातार कंपनी के ग्रॉस प्रॉफिट के अंदर बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। और अच्छी बात क्या है कि देखिए ग्रॉस प्रॉफिट बढ़ रहा है, साथ ही में कंपनी के जो मार्जिन है ये भी लॉन्ग टर्म के हिसाब से मजबूत हुए हैं। हाँ, बीच में आपको स्पाइक जरूर देखने को मिली है, लेकिन अगर आप ट्रेंड को फॉलो करते हैं तो आपको पता चलेगा कि लगातार धीरे धीरे करके कंपनी के मार्जिन के अंदर मजबूती है। और साथ ही में अगर आप कंपनी का मुनाफा देखें तो 2016-17 में तो ये कंपनी लॉस रिपोर्ट किया करती थी, लेकिन अब 200 करोड़ से ऊपर का मुनाफा दर्ज कर रही है। और ये मुनाफा एक बार में ही निकल के नहीं आया है, हर साल लगातार धीरे धीरे करके इंक्रीज हो रहा है। और साथ ही में कंपनी का जो अर्निंग पर शेयर है दोस्तों, इसके अंदर भी मजबूती देखने को मिल रही है। देखिए इंपॉर्टेंट बात यह है, ऐसी कंपनियों की लिस्ट बनाइएगा जिन कंपनियों का अर्निंग पर शेयर आपको कम से कम 5 से ऊपर देखने को मिलता है। देखिए 5 से नीचे है तो उन कंपनियों को तो इग्नोर करने की आवश्यकता है, और अगर आपको 5 से ऊपर वाले अर्निंग पर शेयर, जितना ज़्यादा होगा अर्निंग पर शेयर उतनी अच्छी वो कंपनी कहलाएगी। तो यहाँ पर 31 का आपको अर्निंग पर शेयर देखने को मिल रहा है, तो अच्छी स्थिति है। साथ ही में अगर आप बैलेंस शीट इस कंपनी की देखेंगे तो 67 करोड़ का शेयर कैपिटल, रिजर्व्स के अंदर लगातार मजबूती, डेट बर्डन रिड्यूस हो रहा है और कंपनी के टोटल एसेट इंक्रीज हो रहे हैं। और यहाँ पर दोस्तों अगर आप निवेशकों का रुझान भी इस कंपनी के अंदर देखेंगे तो प्रमोटर्स की एक अच्छी खासी होल्डिंग इस कंपनी के अंदर है। एफआईएस की तरफ से खरीदारी बढ़ी, डीआईएस कुछ माल बेच रहे हैं और पब्लिक की होल्डिंग की अगर बात करते हैं तो क्वार्टरली बेसिस पर कुछ माल यहाँ पर बेचा गया है। तो क्या चीज़ सीखने को मिली कि टेक्निकल बेसिस पर तो ये स्टॉक मजबूत है ही, साथ ही फंडामेंटली बेसिस पर भी इस कंपनी के अंदर मजबूती है। तो एक बड़ी एसआईपी प्लान अगर आप करने के बारे में सोच रहे हैं, थोड़ा सा म्यूचुअल फंड्स की तरफ रुख नहीं है, तो मुझे नहीं लगता कि इस कंप-, इस कंपनी के अंदर किसी भी तरीके से काम करने में कोई दिक्कत है। अब यहाँ पर हम लोग जो कंपनी लेकर आए हैं बहुत ही छोटी कंपनी है और पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं। जैसे कि मैंने इससे पहले भी आपको कई बार बताया कि अगर आपको कोई छोटा प्लांट लग गया है तो ये प्लांट अगर आप एक साल के बाद आपने कोई प्लांट लगाया, आप उस प्लांट को देखेंगे एक साल के बाद में उसकी जो हाइट है वो कितनी इंक्रीज़ हो चुकी होगी, ठीक है। उसके बाद आप 5 साल के बाद में देखेंगे तो आपको लगेगा कि बहुत बड़ा जो है वो पेड़ बन चुका होगा। और ये जो पेड़ है दोस्तों ये हम लोगों को क्या काम करता है, छाया देता है, फल देता है। तो ये जो प्लांट है दोस्तों यहाँ पर क्या है कि पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं। और अगर आप यहाँ पर कहें कि एक पेड़ हमने खरीद लिया है तो पेड़ में जो संभावना है वो उतनी नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पर जो बढ़ने की ग्रोथ की रफ्तार जो होती है वो पेड़ की अपेक्षा प्लांट के अंदर है। तो आपने ये चीज़ नोटिस ज़रूर की होगी कि जो जितने भी बड़े प्लेयर हैं वो ज़्यादातर कुछ एक छोटी कंपनियों के अंदर निवेश करना पसंद करते हैं, क्योंकि यहाँ पर पॉसिबिलिटीज़ का भंडार है और यही चीज़ें इस कंपनी के अंदर हो रही है, लेकिन ये हमारी समझ में नहीं आएगा, ये बड़े प्लेयर की समझ का खेल है। हम लोग पैसा क्यों नहीं बना पाते हैं? क्योंकि हम लोग शॉर्ट टर्म के खिलाड़ी हैं। 2020 में स्टॉक दो तीन रुपये का हुआ करता था, आज एक सौ इकतालीस रुपये के आसपास कारोबार कर रहा है। तीन हज़ार सात सौ चवालीस परसेंट के रिटर्न इस कंपनी के अंदर बने। ओवरऑल चार्ट पैटर्न देखेंगे तो ऊपर की तरफ लगातार इस कंपनी के अंदर मजबूती देखने को मिल रही है और अभी भी अगर आप इस कंपनी का मार्केट साइज देखें तो एक सौ सैंतालीस करोड़ का है। पॉसिबिलिटीज़ का भंडार है। पहली चीज़ टेक्निकली इस कंपनी के अंदर मजबूती देखने को मिल रही है क्योंकि स्टॉक प्राइस लगातार दौड़ रहा है, तो ऐसे स्टॉक की अलग से लिस्ट बनानी है। दूसरी चीज़ वैल्यूएशन से इस कंपनी के किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं है, सैंतीस का पी है, ठीक है, चलता है इतना, ठीक है। तीसरा, इस कंपनी का बिजनेस भी अट्रैक्टिव है। बिजनेस क्या है बेसिकली, ये जो कंपनी है ये इंपोर्टर और डिस्ट्रीब्यूटर है, इंपोर्ट भी करती है और डिस्ट्रीब्यूशंस भी करती है बेबी और मदर केयर प्रोडक्ट की। देखिए, बेबी यानी कि बच्चे से रिलेटेड जो केयर के प्रोडक्ट हैं उनकी इंपोर्ट करना और एक्सपोर्ट करना, ठीक है। साथ ही में काफ़ी सारे जो फूड प्रोडक्ट हैं उनकी ये कंपनी डिलीवरी भी करती है और इम्पोर्ट भी करती है। पूरे भारतवर्ष के अंदर इस कंपनी का कारोबार चल रहा है। एक तरीके से कह सकते हैं कि ये एक एफएमसीजी कंपनी है क्योंकि बहुत सारे प्रोडक्ट आपको ऐसे देखने को मिल जाएंगे जहां पर ये कंपनी अपना बिजनेस फैला रही है। क्योंकि बेबी कैटेगरी के अंदर भी आपको ये कंपनी देखने को मिल जाएगी, पैक प्ले के अंदर देखने को मिल जाएगी, ठीक है, और फूड के अंदर आपको ये कंपनी कारोबार करती हुई दिखाई दे रही है। तो आपने देखे कुछ ब्रांड नेम है, जैसे कि मदर केयर का नाम आपने सुना होगा, वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। नबी का नाम आपने सुना होगा, पेप्सोडेंट का नाम आपने सुना है, तो उसकी डिलीवरी के अंदर भी ये कंपनी हम लोगों को काम करती हुई दिखाई देती है, ठीक है। एक रावी का नाम आपने सुना होगा अगर, तो बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं खैर जो ब्रांड नेम है जिनके अंदर ये कंपनी हम लोगों को काम करती हुई दिखाई दे रही है। अब इंटरेस्टिंग बात क्या है, खाली ऐसा नहीं कि एक सौ सैंतालीस करोड़ का मार्केट साइज है तो ये कंपनी बाहर अपना बिजनेस नहीं फैला रही है। ये कंपनी इंडिया के अंदर तो कारोबार करती ही है, साथ ही में अगर आप इस कंपनी का ग्लोबली वर्ल्ड वाइड देखेंगे तो ये कंपनी कुछ ऐसे देश हैं जैसे कि थाईलैंड के अंदर, मलेशिया के अंदर, साउथ कोरिया के अंदर, यूएसए के अंदर, इसके अलावा भी काफ़ी सारे देश हैं जहां पर ये कंपनी अपना जो माल है वो सप्लाई करती है। तो ओवरऑल आपने देखा कि टेक्निकल बेसिस और साथ ही में कंपनी का जो एक स्ट्रक्चर है वो शानदार दिखाई दे रहा है। तो आगे आने वाले समय के लिए एक और एसआईपी वाला स्टॉक मिल गया। यहाँ पर लमसम माल खरीदने की बात हो ही नहीं रही है क्योंकि स्टॉक प्राइस गिरेगा आगे आने वाले समय के अंदर हो सकता। देखिए, कभी भी ये मत समझिएगा दोस्तों कि जिस भी कंपनी के शेयर के अंदर खरीदारी कर रहे हैं, अगर आप बड़ा पैसा बनाने के बारे में सोच रहे हैं कि ये स्टॉक कभी गिर नहीं सकता है, गिरता है। बहुत सारी कंपनियों के अंदर शॉर्ट टर्म के हिसाब से गिरावट हो जाती है, कंसोलिडेट करता है, लेकिन अगर बिजनेस अच्छा है तो वो कंपनी गिरावट के बाद भी मल्टी बैगिंग रिटर्न हम लोगों को कमा कर देती है।
अब रही बात दोस्तों फंडामेंटल्स की, तो मैंने आपको बताया कि मार्केट साइज एक सौ सैंतालीस करोड़ का, सैंतीस के पी पर एक कंपनी कारोबार कर रही है। आर ओ सी की बात करें पंद्रह और तेरह, अट्ठारह करोड़ का डेट बर्डन है, कोई दिक्कत नहीं है। सेल्स ग्रोथ पाँच साल में बीस परसेंट की थी, थोड़ी सी घट रही है, सत्रह परसेंट के आसपास देखने को मिल रही है। फेस वैल्यू दस है, स्टॉक स्प्लिट इस कंपनी के अंदर देखने को मिल सकता है। अब रही बात दोस्तों यहाँ पर देखिए कुछ चीज़ें नोटिस करके चलनी है। नोटिस क्या करनी है कि बहुत सारी ऐसी कंपनियाँ आपको देखने को मिल जाएंगी जो कंपनियाँ छोटी हैं, क्योंकि प्लांट है, पौधा है, तो आगे आने वाले समय के अंदर ये चीज़ें हम लोगों को बड़ी होती हुई दिखाई देंगी। अगर आप सोच रहे हैं कि आज ही यहाँ पर बड़ा खेल हो जाए तो वो चीज़ें नहीं है, तो अपने आप को पालना सीखिएगा। सेल्स ग्रोथ अगर आप देखें तो लगातार धीरे धीरे करके इंक्रीज़ हो रही है। कभी चालीस करोड़ की हुआ करती थी, अभी अगर आप देखेंगे तो छियानवे करोड़ की है। मुनाफा कभी नेगेटिव में हुआ करता था, अब लगभग चार करोड़ के आसपास ये कंपनी प्रॉफिट यहाँ पर रिपोर्ट करती हुई दिखाई दे रही है। बैलेंस शीट की बात की जाए तो दस करोड़ का शेयर कैपिटल है, इसके अंदर भी बढ़ोतरी हो रही है। रिजर्व्स लगातार कंपनी का इंक्रीज़ हो रहा है। डेट बर्डन बढ़ा है, अट्ठारह करोड़ का फिलहाल आपको देखने को मिल रहा है। कंपनी के टोटल असेट भी यहाँ पर इंक्रीज़ होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब रही बात निवेशकों की, तो प्रमोटर्स की चौवन परसेंट की हिस्सेदारी है। यहाँ पर डीआईएस की तरफ से क्वार्टरली बेसिस पर किसी भी तरह का कोई माल नहीं बेचा गया है। और बात की जाए पब्लिक की होल्डिंग की, तो क्वार्टरली बेसिस पर कुछ माल यहाँ पर ये हल्का करते हुए दिखाई दिए हैं। तो टेक्निकल बेसिस पर और साथ ही में अगर आप फंडामेंटली इस कंपनी को देखेंगे तो इस कंपनी के अंदर लॉन्ग टर्म के हिसाब से मजबूती देखने को मिल सकती है। देखिए पहले ही क्लियर कर रहा हूँ ये बातें, ये आज का स्टॉक नहीं है दोस्तों, ये कुछ ऐसे स्टॉक हैं जिन्हें हमें एक तरीके से जैसे मुर्गी अंडे को सेती है ना, समय देना ही पड़ेगा, क्योंकि जब ये फूटेंगे ना तो किसी को पता ही नहीं चलेगा कि कितना शानदार रिटर्न ये कंपनी तब तक हम लोगों को कमा कर दे चुकी होंगी। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बिजनेस मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूँ। शेयर प्राइस की बात नहीं करते हैं क्योंकि शेयर प्राइस देखिए बहुत दुखी करते हैं। बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जहां पर एक लंबे समय तक कंसोलिडेशन देखने को मिल जाता है, लेकिन बिजनेस मजबूत होना चाहिए। बिजनेस अगर अच्छा लग रहा है तो वो शेयर प्राइस कभी ना कभी हम लोगों को इंक्रीज़ होता हुआ दिखाई दे, दे ही जाता है। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें नोट करके चलनी है। क्या ये जो कंपनी है दोस्तों, ये पाइप मैन्युफैक्चरिंग के अंदर है, पाइप बनाती है ये कंपनी। और आप सभी देखिए डिफरेंट टाइप के पाइप हैं, जो आपने देखा होगा कि कुछ एक पाइप आपको वाटर सप्लाई के रिगार्डिंग भी देखने को मिल जाते हैं, कुछ एक पाइप आपको गैस के सप्लाई के रिगार्डिंग भी देखने को मिल जाते हैं। तो उन सभी पाइप की रिगार्डिंग, उन सभी पाइप की मैन्युफैक्चरिंग के अंदर ये कंपनी हम लोगों को काम करती हुई दिखाई दे रही है। तो आगे आने वाला जो समय है, आज क्या है, आज तो दुख दर्द है। क्या पिछला अगर आप छः महीना देखें तो ये स्टॉक कहाँ मिल रहा था, लगभग पाँच सौ रुपये के आसपास। आज कहाँ है, आज तो गिरावट है, तीन सौ रुपये के आसपास ये स्टॉक गया था। अगर आप लो देखेंगे तो अभी नहीं दिखाई देगा, तो लगभग तीन सौ तेईस रुपये के आसपास ये स्टॉक चला गया था। बाउंस बैक जरूर देखने को मिला है।
लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर आप इस कंपनी को देखेंगे तो एक बार बड़ा पैसा बना कर दिया इस कंपनी ने। तो ऐसी कंपनी नहीं है दोस्तों, ऐसे झटके बहुत लगते हैं। बहुत सारी कंपनियों के अंदर आपको ये चीज़ें देखने को मिलेंगी। सत्तर रुपये का शेयर हुआ करता था, पाँच सौ रुपये तक के लेवल इस कंपनी के शेयर के अंदर देखने को मिल गए। नियर बाई एग्जैक्ट अगर आप देखें तो पाँच सौ तेरह, ठीक है, उसके बाद मुनाफा वसूली हुई है। तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर आप इस कंपनी के अंदर एसआईपी कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। अब दूसरी चीज़ क्या है कि कंपनी कितनी बड़ी है, तो 2000 करोड़ का मार्केट कैप है, 19 के पी पर एक कंपनी कारोबार कर रही है। तो इस कंपनी के अंदर दोस्तों हम लोगों को बने रहना चाहिए। अगर आपने पहले से ही माल उठाया हुआ है तो बने रहिएगा, होल्ड कीजिएगा। टेक्निकल बेसिस पर अभी फिलहाल इस कंपनी के शेयर के अंदर गिरावट देखने को मिल रही है। अगर आप फ्रेश खरीदारी करना चाहते हैं तो थोड़ा सा आप रुक जाइएगा, क्योंकि कुछ एक लेवल आपको ऊपर के इस कंपनी के अंदर अगर देखने को मिल जाते हैं तो यहाँ से एक ट्रेंड हम लोगों को पता चलेगा। तो फिलहाल क्या है कि एक नेगेटिव ट्रेंड है, तो अगर गिर रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। देखिए बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जहाँ पर हम लोग चैन की नींद सोते हैं कि हाँ चलिए ठीक है, बिजनेस कोई दिक्कत नहीं है, आज गिर रहा है शेयर, कल की डेट में तेज़ी भी देखने को मिल सकती है। लेकिन भाई बहुत सारी ऐसी भी कंपनियाँ होती हैं स्टॉक मार्केट के अंदर, ये हमारा खुद का एक्सपीरियंस है, हम लोगों ने बहुत सारी चीज़ें ऐसी पढ़ी हैं, देखी हैं, जो कि हम लोग आपके साथ में शेयर कर रहे हैं। तो यहाँ पर क्या है कि बहुत सारी कंपनी ऐसी हैं जहाँ पर अगर खरीदारी कर ली, वहाँ पर ये पता ही नहीं है कि आगे आने वाला समय मजबूती वाला होगा भी या नहीं होगा। अब शेयर प्राइस भले ही गिर रहा है, लेकिन मैंने आपसे ये क्यों कहा कि आगे आने वाला समय बहुत ही शानदार देखने को मिल सकता है, तो उसके पीछे कुछ लॉजिक्स थे, रीज़न थे, जो कि हम लोगों ने आइडेंटिफाई किए। चौदह परसेंट का R O R O R O C और आर ओ ई की बात करें तो आठ परसेंट का है। डेट बर्डन तीन सौ छब्बीस करोड़ का है। सेल्स ग्रोथ बढ़ रही है, दुगनी हो चुकी है। तीन साल में चौदह परसेंट थी, पाँच साल में अगर आप एक एवरेज देखें तो सात परसेंट थी। फेस वैल्यू पाँच है, स्टॉक स्प्लिट इस कंपनी के अंदर देखने को मिल जाएगा। रही बात दोस्तों रिजल्ट्स की, तो 2015 के अंदर ये कंपनी 1300 करोड़ की सेल्स रिपोर्ट किया करती थी। अभी अगर आप ध्यान से देखेंगे तो 3400 करोड़ की सेल्स ये कंपनी रिपोर्ट कर रही है। क्या आपको लग रहा है कि ईयरली बेसिस पर ये कंपनी वीक हो रही है? नहीं। क्या आपको लग रहा है कि ये कंपनी मुनाफा लगातार घटा रही है? नहीं, लगातार इंक्रीज हो रहा है प्रॉफिट, लेकिन शेयर प्राइस गिर रहा है। अगर आप इस कंपनी का अर्निंग पर शेयर देखें तो यहाँ पर भी मजबूती है। अगर आप बैलेंस शीट देखेंगे इस कंपनी की तो कंपनी के पास में जो शेयर कैपिटल है वो 32 करोड़ का है। रिजर्व्स की बात की जाए लगातार बढ़ोतरी हो रही है। डेट बर्डन 326 करोड़ का, कंपनी के टोटल एसेट इंक्रीज हो रहे हैं। और रही बात निवेशकों की, तो कंपनी के अंदर जो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है वो छियालीस प्रतिशत की है फिलहाल। यहाँ पर एफ I S की तरफ से स्टेक ऐड किए गए, डी I S की तरफ से कुछ नहीं है, न्यूट्रल है। बाकी रिटेल कैटेगरी की अगर बात करते हैं तो क्वार्टरली बेसिस पर कुछ माल यहाँ पर ये हल्का करते हुए दिखाई दिए। तो फंडामेंटली तो इस कंपनी के अंदर आपको हाथ रखने की जगह नहीं मिलेगी, लेकिन हाँ कुछ स्टेक यहाँ पर घटाया गया है जिसकी वजह से स्टॉक प्राइस नीचे आया है। अदरवाइज कंपनी के अंदर कोई दिक्कत नहीं है। लॉन्ग टर्म के हिसाब से आप इस कंपनी के अंदर होल्ड कर सकते हैं, बने रह सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करेंगे कि पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, साथ में बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा। Thank you so much for watching.